राधे राधे, क्या हाल चाल आप सभी के। आज हम बात करने वाले हैं Allied Blenders and Distillers main board IPO के बारे में। ये आईपीओ अभी ट्यूसडे 25 जून को आपके सामने ओपन होने वाला है। तो चलिए फिर इस कंपनी का बिजनेस का, फाइनेंशियल्स का, आईपीओ डिटेल सब कुछ चेक करते हैं और हम अपनी स्ट्रेटेजी को बनाते हैं कि हमें इस आईपीओ के अंदर Apply करना है या नहीं करना। उसके लिए वीडियो में एंड तक बने रहना और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट अभी कर लेना। चलिए फिर इस कंपनी का IPO Review हम स्टार्ट कर लेते हैं। कंपनी का नेम है Allied Blenders and Distillers Limited. इस कंपनी की स्टार्टिंग 2008 के अंदर हुई थी। यहां पे आपको इनका पोस्टर दिख रहा है। पोस्टर देख के आप समझ गए होंगे कि कंपनी का बिजनेस किस सेक्टर से, किस सेगमेंट से बिलोंग करता है। आपको बताने की जरूरत ही नहीं है कि ये बेसिकली एक Indian made foreign liquor company है। विस्की, ब्रांडी, रम, वोडका जैसे काफी सारे लिकर जो है ये मैन्युफैक्चर करती है। इसके साथ साथ ये पैकेज ड्रिंकिंग वाटर भी सप्लाई करती है under the Officer Choice, Officer Choice Blue and Sterling Reserve brands के अंडर। और इसके साथ साथ कंपनी जो है वो अपने प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट करती है 22 इंटरनेशनल कंट्रीज के अंदर भी, जिसके अंदर Middle East, North, South America, Africa, Asia, Europe भी शामिल है। तो इनके बिजनेस के बारे में इतना जानना सफिशिएंट है, हमें इनके बिजनेस का आइडिया लग चुका है। अब चलते हैं कंपनी के फाइनेंशियल्स पे और चेक करते हैं बिजनेस में ग्रोथ कैसी हो रही है। कि मेन बात तो वही है कि बिजनेस बढ़ना चाहिए, तभी तो पैसा लाने का मतलब है। जिस कंपनी का बिजनेस बढ़ रहा है उसका प्राइसिंग अच्छा जाएगा, वहां डिमांड अच्छी आएगी। इसलिए मेन तो मुद्दा होता है फाइनेंशियल चेक करने का। तो यहां पे हम एसेट्स की बात करें तो दिसंबर 2023 तक कंपनी के पास में 2741 करोड़ के एसेट्स थे, 2741 करोड़ के एसेट्स थे। रेवेन्यू का ट्रेंड देखिए तो 21 से 22 के अंदर रेवेन्यू जो है वो मोटा मोटा आप कह सकते हो 11% के आसपास इंक्रीज हुआ है। 22 से 23 के अंदर रेवेन्यू के अंदर थोड़ी सी कमी आई थी, सौ करोड़ के आसपास का रेवेन्यू कम हुआ है, मतलब 1% का रेवेन्यू माइनस में चला गया है। देन 23 से 24 की बात करें तो रेवेन्यू के अंदर वापस से इंक्रीमेंट आया है और मोटा मोटा 10% के आसपास का इंक्रीमेंट आया है, क्योंकि कंपनी ने 9 महीने के अंदर 5914 करोड़ का रेवेन्यू रिकॉर्ड कर लिया है। तो पूरे साल के अंदर हम कह सकते हैं मोटा मोटा 8000 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू कंपनी रिकॉर्ड कर लेगी। प्रॉफिट की बात करें तो 21 से 22 के अंदर प्रॉफिट जो है वो ऑलमोस्ट आपके हाफ ही हो गए थे, 50% कम हुए थे। 22 से 23 के अंदर प्रॉफिट के अंदर 8% के आसपास का इंक्रीज हुआ है और 23 से 24 के अंदर प्रॉफिट के अंदर 2.5 गुना का इंक्रीमेंट आया है। रिजर्व कंपनी के पास में 360 करोड़ के है और वहीं जो उधारी है वो चल रही है 798 करोड़ की। तो उधारी जो है वो रिजर्व के कंपैरिजन में 2 गुना चल रही है। ओवरऑल बिजनेस की बात करें तो बिजनेस इनका ओके ओके लग रहा है, कोई खास अच्छी ग्रोथ तो नहीं लग रही है, बट हाँ इनका प्रॉफिट जो है वो थोड़ा सा रिसेंट के अंदर काफी अच्छी स्पीड से इंक्रीज कर रहा है। केपीआई की बात करें तो आरओई काफी कम है कंपनी का, 1.03% का ही है। आरओसी है 24% का, आरओएन डब्ल्यू भी काफी कम है, 1% का ही है, और डेट इक्विटी रेशियो 1.88 का थोड़ा सा ज्यादा लग रहा है, 1 से ऊपर ज्यादा लग रहा है। ईपीएस कंपनी की है 0.07 की, और प्राइस अर्निंग रेशियो जो कंपनी डिमांड कर रही है इस आईपीओ से वो काफी ज्यादा है, 4284, ये काफी ज्यादा बन जाता है। आप थोड़ा चेक कर लेते हैं कि इस सेक्टर के अंदर जो इसकी पीयर कंपैरिजन कंपनी है उनका प्राइस अर्निंग रेशियो क्या चल रहा है। तो पहले हम बात करें यूनाइटेड स्पिरिट्स की, उस कंपनी का प्राइस अर्निंग रेशियो 73 का चल रहा है। सेकंड हम बात करें रेडिको खेतान की, उस कंपनी का अर्निंग रेशियो चल रहा है वो चल रहा है 95 का। और थर्ड हम बात करते हैं आपके सामने ग्लोबल स्पिरिट्स की, उस कंपनी का जो अर्निंग रेशियो है, पी रेशियो है, वो चल रहा है 17.26 का। तो इस सेक्टर के कंपैरिजन में इस आईपीओ वाली कंपनी ने प्राइस अर्निंग रेशियो काफी हाई डिमांड कर रही है, ये काफी बड़ा नेगेटिव पॉइंट बन जाता है। चलिए डिटेल्स देख लेते हैं। डिटेल्स की बात करें तो आईपीओ जो है वो 25 जून से लेके 27 जून तक ओपन रहेगा, 25 को ओपन और 27 को क्लोज हो जाएगा। अलॉटमेंट डिसाइड 28 तारीख को हो जाएगा। रिफंड और डीमेट अकाउंट में शेयर आपके 1 तारीख को आ जाएंगे और लिस्टिंग इसकी 2 जुलाई को हो जाएगी। प्राइस बैंड के अंदर आपको 281 से ही Apply करना होगा, ये पॉइंट नोट रखना। टोटल इशू का साइज जो है वो 1500 करोड़ का है, जिसके अंदर 1000 करोड़ का आपके पास में फ्रेश इशू है और बाकी का 500 करोड़ का आपके पास में ऑफर फॉर सेल है। मेजर पोर्शन तो आपके पास में फ्रेश इशू का ही है, बट फिर भी इसके अंदर प्रमोटर्स भी काफी अच्छा अमाउंट के अंदर अपना स्टेक बेचकर निकल रहे हैं, काफी हाई वैल्यूएशन के अंदर वो अपना स्टेक बेच रहे हैं। रिजर्वेशन की बात करें तो रिटेल कैटेगरी को इसके अंदर 3.5 लाख लॉट्स दिए गए हैं। स्मॉल एचएनआई की बात करें तो इसके अंदर वहां पे आपको 3500 एप्लीकेशन येस होगी और बिग एचएनआई की बात करें तो वहां पे आपके पास में 7000 एप्लीकेशन आपके येस होने वाली है। लोट साइज की बात करें रिटेल कैटेगरी की एप्लीकेशन बन जाती है 14893 से, स्मॉल एचएनआई की बन जाती है 2,08,502 से और बिग एचएनआई की बन जाती है 10,12,724 से। आपको इन्हीं तीन वैल्यू में से किसी से एक से Apply करना होगा। प्रमोटर की होल्डिंग की बात करें तो आईपीओ आने से पहले उनकी होल्डिंग इस कंपनी के अंदर 96.21% की थी और आईपीओ आने के बाद में उनकी होल्डिंग जो है वो बच जाएगी 80.91% की। मतलब मोटा मोटा हम कह सकते हैं 15% के आसपास का स्टेक प्रमोटर अपना इस कंपनी के अंदर बेच रहे हैं। तो ये हमने इस कंपनी के एक बिजनेस का पूरा ओवरव्यू कर लिया है, कंपनी का ओवरव्यू कर लिया है। अब चलते हैं इनके GMP के ऊपर, स्ट्रेटेजी के ऊपर कि हमें इसके अंदर क्या करना है वो देख लेते हैं। वैसे तो इस कंपनी के अंदर सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट क्या है कि इसके प्राइस अर्निंग रेशियो जो है काफी हाई है, कंपनी जो है काफी हाई वैल्यूएशन की डिमांड कर रही है। बट अगर फिर भी मैं एट प्रेजेंट में इसके GMP की बात करूं तो वो चल रहे हैं 25% के आसपास। इसके GMP 25% के आसपास चल रहे हैं, तो मतलब ये अभी ओके लग रहा है।
अभी इस टाइम के अंदर इसके GMP सेवेंटी फाइव रुपीज का चल रहा है, तो ये बन जाता है छब्बीस परसेंट का। थोड़ा सा ये रिस्की हो सकता है, इसके लिए मैं इसके अंदर लास्ट दिन तक का वेट करूंगा। खाली GMP के बेस पे मैं इसमें Apply करने का मन नहीं बना सकता हूं। तो इस IPO के अंदर मैं अपना डिसीजन जो है वो लास्ट दिन के अंदर दो ढाई बजे के आसपास ही बनाऊंगा। GMP देखेंगे देखेंगे, उसके साथ में मुझे QIB का एक्शन भी देखना है, तो इसके लिए वेट करना होगा। आपको जो भी मेरा डिसीजन होगा आपको Telegram Channel पर और WhatsApp ग्रुप पे शेयर कर दूंगा हमेशा की तरह। I hope आपने उसको ज्वाइन कर रखा होगा। वहां पे आपको स्टॉक मार्केट की हर एक अपडेट्स, हर एक स्टॉक न्यूज, हर एक IPO के रिगार्डिंग सब कुछ अपडेट्स वहां आपको मिलती रहती है डेली बेसिस पे, तो उसको जरूर ज्वाइन कर लेना। डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मेंशन कर दिया गया है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर लिया होगा आपने, जिससे आपको आगे भी ऐसे IPO reviews और कॉर्पोरेट एक्शंस के बारे में जानकारी मिलती रहे। इस IPO को लेकर आपका क्या व्यू है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करना कि आप क्या सोचते हैं इस IPO के बारे में, Apply करने के नहीं करेंगे। इसके साथ साथ एक और main board IPO vraj iron and steel ipo वो भी ओपन होगा। एक मेन बोर्ड IPO का फंड दूसरे IPO में काम नहीं आएगा, तो उसका रिव्यू वीडियो चैनल पर डल चुका है, उसको जरूर देख लेना ताकि आपको क्लियर हो जाए कि आपको अगर दोनों में से एक को चुनना है तो किसको चुनना पड़ेगा। एंड साथ में 10 से 12 SME IPO भी इस वीक के अंदर ओपन हो रहे हैं, उन सबके ऊपर वीडियोस आपको चैनल मिल जाएगा। कुछ भी क्वेरी हो तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं, मैं आपकी क्वेरी को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में ऐसी किसी और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you so much.